Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे chat gpt के बारे में, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये भविष्य में google को टक्कर देगा। google ने chat gpt के लिए एक कोड रेड जारी किया है, जिसे OpenAI द्वारा बनाया गया है। इस AI chatbot को भविष्य के लिए चिंता का विषय बताया जा रहा है। लॉन्च होने के बाद से इसने इंस्टाग्राम और फेसबुक जैसी कंपनियों को पीछे छोड़ दिया था। यह टेक्नोलॉजी बेहद कम समय में एक बड़ी स्टोरी लिखने वाली है। अब हम बात करेंगे कि chat gpt kya hai. artificial intelligence यानी कि एआई पर काम करने वाली कंपनी OpenAI ने एक नया चैट बॉक्स बनाया है। चैट बॉक्स यानी मशीन से चैट करना, लेकिन इसमें आपको इंसान से बात करने जैसी फीलिंग आएगी। इसका नाम है chat gpt यानी कि जनरेटिव प्रिटेंड ट्रांसफॉर्मर। यह एक ऐसा artificial intelligence है जिसके साथ आप इंसानों की तरह बातचीत कर सकते हैं। यह काफी एक्यूरेट होगा। इसे 30 नवंबर 2022 को लॉन्च किया गया है। OpenAI उन कई कंपनियों, लैब और इंडिपेंडेंट रिसर्चर में शामिल है जो ज्यादा मॉडर्न चैटबॉक्स बनाने पर काम कर रही हैं। ये सीरी या अलेक्सा जैसे डिजिटल असिस्टेंट की तरह काम करेंगे, लोगों की बात को अच्छी तरह से समझ सकेंगे और ज्यादा काम निपटा सकेंगे। यूजर को भरोसा है कि नए चैटबॉक्स google या बिंग जैसे इंटरनेट सर्च इंजन की जगह ले लेंगे। अब हम बात करेंगे क्या chat gpt पर कोई भी अपना अकाउंट बना सकता है, तो इसका आंसर है हाँ। इस पर लॉगिन करने के बाद आप chat gpt पर किसी भी सवाल का जवाब पूछ सकते हैं, कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, यानी ईमेल लिखने से लेकर सीवी तक आप इसमें बना सकते हैं। रील या अपनी वीडियो कैसे वायरल करना है इसका जवाब chat gpt पे देता है। वाइफ को क्या गिफ्ट देना है, किसी दोस्त को क्या गिफ्ट देना है, इस पर भी chat gpt आपको सुझाव देता है। जैसे यदि किसी स्टूडेंट को डेमोक्रेसी पर ऐसे यानी कि निबंध लिखना है तो वह तुरंत chat gpt पर टाइप करेगा write an essay on democracy. इसके बाद आपके सामने पूरा ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा। chat gpt लंबे जवाब के बजाय छोटे सटीक आंसर देता है। chat gpt फैक्ट पेश करता है, बिजनेस प्लान बनाता है, आपकी सीवी तैयार करता है और आपको नए आइडियाज देता है। अब हम बात करेंगे कैसे आपके सवालों का जवाब देता है chat gpt. Chatbot को इंटरनेट से टेक्स्ट डेटाबेस का उपयोग करके ट्रेड किया गया है। इसमें पुस्तकों, web text, Wikipedia, articles, internet पर उपलब्ध 570 जीबी डेटा को फीड किया गया है। यदि आप चैटबॉक्स से कुछ पूछते हो तो वह पहले प्रेडिक्ट कर लेता है कि आगे का आपका सवाल क्या हो सकता है। यहाँ पर इसमें कई सारे इनपुट दिए गए हैं। जैसे यदि आप सवाल पूछते हैं कि पेड़ की लकड़ी किस रंग की हो सकती है, chat gpt में इन सवाल का सही जवाब फीड किया गया है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हर बार वह सही जवाब ही दे पाएगा। यदि वह गलत जवाब देता है तो एआई ट्रेनर्स दोबारा इस सिस्टम में सही जवाब फीड करेंगे और इसे सही जवाब देना सिखाते हैं। chat gpt में 2021 तक की जानकारी फीड की गई है, इसलिए यहाँ पर आपको इसके बाद की जानकारी नहीं मिल पाएगी। जैसे आप रूस और यूक्रेन के युद्ध के बारे में इससे सवाल पूछेंगे तो जवाब होगा कि हमें 2021 तक की ट्रेनिंग दी गई है, इसलिए हम आपको इसके बारे में जानकारी नहीं दे पाएंगे। अगर हम बात करें कि गूगल सर्च से कैसे अलग है, तो गूगल पर जब आप सर्च करते हो तो वह आपको इंटरनेट पर मौजूद उससे जुड़े कई सारे लिंक देता है। वहीं चैट ऐप इससे ज़्यादा एडवांस है। यहाँ पर जब आप कोई सर्च करते हो या जब किसी भी तरह का सवाल आप सर्च करते हो तो उससे जुड़ी स्पेसिफिक जानकारी ही सामने आती है, कोई लिंक नहीं। यानी वह इंटरनेट पर सर्च नहीं करता, बल्कि उसके पास मौजूद डेटा में से आपको वह जानकारी देता है। इस प्रकार ये गूगल से अलग है। तो इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.